चौथी ट्रिक में मैंने आपको क्या बताया था कि आपके पास ऐसे डिजिट्स जिनके आप tables नहीं फाइंड कर सकते उनको कैसे आपने with in 7 to 10 seconds find करना है, तो उसको हम सीखेंगे। यहाँ पे हम दो tables बनाएंगे, एक हम 87 का table देखेंगे कैसे बनता है और एक 36 का table देखेंगे कैसे बनता है। अब आप चलते हैं 36 के table पे। 36 के table में आपने सबसे पहले यही स्टेप फॉलो करना है कि 3 का table सेपरेटली लिखना है और 6 का table सेपरेटली लिखना है। तो 3 का table हमने सबसे पहले लिखा। अब 3 लेफ्ट साइड पे है तो उसका table भी लेफ्ट साइड पे आएगा, तो 3 6 9 12 एंड सो ऑन। और 6 का table राइट साइड पे है तो 6 का table लिखेंगे 6 12 18 24 30 एंड सो ऑन। ये पहला स्टेप आपने फॉलो कर लिया। स्टेप 2 में आपने क्या करना है, जो राइट साइड पे डिजिट है उसका unit place as it is shift कर देंगे आंसर वाले कॉलम में। तो ये आपके पास रेड बॉक्स में जो है इसको शिफ्ट करेंगे आंसर वाले कॉलम में। ये आपके पास 36 मल्टीप्लाई बाय 1 ये table हमारा क्वेश्चन है, तो इसके यूनिट प्लेस पे हमने यही red box as it is shift कर दिया। आप देख सकते हैं 62840 62840। ये आपने सेकंड स्टेप फॉलो कर लिया। अब थर्ड स्टेप पे चलते हैं। आपके पास जो रिमेनिंग डिजिट्स हैं उनको आप आपस में एडअप करेंगे और एडअप करके आंसर वाले कॉलम में शिफ्ट कर देंगे। ये आपके पास रिमेनिंग डिजिट्स थे जो रेड बॉक्स में शो किए गए हैं, इनको आपने आपस में एडअप करना है। ठीक है, ये आपके पास क्वेश्चन था, ये हमने यूनिट प्लेस शो कर दिए थे 6284 वाले, और अब जो दरमियान में जगह है उस पर हम इन रेड बॉक्सेस वाले को एडअप करके लिखेंगे। तो 3 + 0 3, 6 + 1 7, 9 और 1 10, 12 और 2 14, 15 और 3 18, 18 और 3 21, 21 और 4 25, 24 और 8 28, 24 और 4 सॉरी 28, 27 और 5 32, 30 और 6 36। अब आप इनको मिला के लिख देंगे तो आपके पास फाइनल आंसर आ जाएगा 36 72 108 144 180 216 252 288 324 एंड 360। इस तरह आपने table कंप्लीट करना है 36 का। सबसे पहले आपके पास 87 का table है। 87 के table फाइंड करने के लिए आपने दोनों डिजिट्स के tables को सेपरेटली लिखना है। हमें पहले 10 डिजिट्स के table तो इजीली याद होते हैं, तो आप 8 का table लिखेंगे और 7 का table लिखेंगे। अब 8 लेफ्ट साइड पे है तो उसका table लेफ्ट पे लिखना है और 7 राइट साइड पे है तो उसका table राइट साइड पे लिखना है। तो 8 6 24 एंड सो ऑन, ये 8 का table आ गया और 7 का table 7 14 21 28 and so on, ये 7 का table आ गया। ये आपने पहला स्टेप फॉलो कर लिया।
सेकंड स्टेप में आपने क्या करना है कि जो आपके पास यूनिट प्लेस पे डिजिट्स हैं राइट साइड पे, यानी कि ये जो मैंने रेड बॉक्स में शो किए हैं, ये आपके पास आंसर वाले कॉलम में एज it is shift हो जाएंगे। आंसर वाले कॉलम का क्या मतलब है, आप 87 का table फाइंड कर रहे हैं तो आपके पास इस तरह का फॉर्मेट होगा क्वेश्चन में, और इस पे जो यूनिट प्लेस पे आंसर्स होंगे ना वो ये वाले होंगे जो ये रेड बॉक्स में शो किए गए हैं। तो इस रेड बॉक्स को मैंने आंसर वाले कॉलम में यूनिट प्लेस पे एज it is shift कर दिया। तो 7 4 1 8 5 एंड सो ऑन, आपने इनको एज it is follow कर दिया। ठीक हो गया। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने थर्ड स्टेप फॉलो करना है। जो आपके पास रिमेनिंग डिजिट्स हैं उन रिमेनिंग डिजिट्स को आपने इस तरह ऐड कर देना है। तो 8 और 0 ऐड होके 8 हो जाएगा, 16 और 1 17 हो जाएगा, 24 और 2 26 एंड सो ऑन। तो आपके पास ये वाला क्वेश्चन था, यूनिट प्लेस पे हमने ये वाले ऑलरेडी लिख लिए हुए हैं और ये रेड बॉक्स में जो आपके पास डिजिट्स हैं इनको आपने ऐड अप करके ये दरमियान में जो खाली जगह है वहाँ पे शिफ्ट करना है ए इस तरह करके। आप देख सकते हैं 8 और 0 8 हो गया, 16 और 1 17, 24 और 2 26, 32 और 2 34 हो गया, 40 प्लस 3 43, 48 और 4 52, 56 और 4 60, 64 और 5 69, 72 प्लस 6 78 और 80 और 7 आपके पास 87 आ गया। अब आपके पास ये जो डिजिट्स आए हैं इनको आप 7 के साथ कंबाइन कर देंगे। कंबाइन करने से यह मुराद है कि आप साथ साथ करके लिख देंगे तो आपके पास table बिल्कुल तैयार हो जाएगा। यानी कि आप लिख सकते हैं इसको ऐसे 87 और 174, फिर उसके बाद 261, 348, 435, 522, 609, 696, 783 एंड 870। इस तरह आपने 87 का table प्रिपेयर करना है।